Welcome to Edu Simple. अज़ीज़ तलबा तालिबात, इस वीडियो में हम जुग्राफिया दसवीं जमात का 2022 का क्वेश्चन पेपर सॉल्व करेंगे। अगर आप इस क्वेश्चन पेपर का पीडीएफ चाहते हैं तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ पर हमने आंसर शीट का भी क्वेश्चन का भी पीडीएफ आपको डाल दिया है ताकि आप डाउनलोड कर सकें। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले हिदायत पढ़ लेंगे अच्छी तरह से। हिदायत में वही है कि जो तरसीम दी गई है, आपको नक्शे दिए गए हैं, उनका अच्छी तरह से इस्तेमाल करें, साफ़ सफाई का ध्यान रखिए, अच्छी शक्लें बनाएं वगैरह वगैरह। पहला सवाल देखिए, सही मुतबादिल का चुनकर दोबारा लिखिए। भारत ज़मीन के खाली जगह निस्फ कुर्रे में वाक़ है। यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं, शुमाल मशरिकी, जुनूब मगरिबी, शुमाली मगरिब या जुनूबी मशरिक। तो सही जवाब है शुमाल मशरिकी। नेक्स्ट, ब्राज़ील में जुनूबी जुनूब मशरिक और शुमाल मशरिक सिमतों से आने वाली खाली जगह हवाओं से बारिश होती है। मानसूनी हवाओं से, मशरिकी हवाओं से, गैर तिजारती या गर्दबारी। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर टू, मशरिकी तिजारती हवाओं से। तीसरा देखिए, भारत और ब्राज़ील दोनों मुल्कों की मईशत खाली जगह किस्म की है। गैर तरक्की याफ्ता, तरक्की याफ्ता, तरक्की पजीर या इंतहाई तरक्की याफ्ता। तो देखिए, तरक ना हमारा मुल्क तरक्की याफ्ता है, ना ही इंतहाई तरक्की याफ्ता है, बल्कि और ना ही बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, बल्कि डेवलप हो रहा है, तो इसलिए जवाब होगा तरक्की पजीर। सवाल नंबर चार देखिए, ब्राज़ील का ज़्यादातर हिस्सा मैदानी है, बुलंद ज़मीन का है, पहाड़ी है या मुंतशिर टेकरियों का है। तो सही जवाब है ऑप्शन टू, बुलंद ज़मीन का है। सवाल नंबर दो देखिए, मुनासिब जोड़ियाँ लगाइए। अलिफ में है इलाकाई सैर, पीको दी नेबिलीना, सबसे ज़्यादा शहरकारी या रिवी दी जिनेरियो। तो देखिए, इलाकाई सैर की हमें हम क्या करते हैं, सवालनामा तैयार करते हैं, तो इसका ऑप्शन होगा ऑप्शन थ्री, इसका सही जवाब होगा। और दूसरा देखिए, पीको दी नेबिलीना ये क्या है, ब्राज़ील की एक बुलंद चोटी है, तो ऑप्शन फाइव इसका सही आंसर होगा। सबसे ज़्यादा शहरकारी कहाँ हुई है, गोवा में हुई है। रिवी दी जिनेरियो, तो ये क्या है, एक सेहत अफ़ज़ा मकाम है सियाहत के लिए, ये यहाँ सहायत के लिए जाते हैं लोग। तो इस तरह से इसका आंसर लिखेंगे जो आपको हम जवाबी पर्चे में बता देंगे।
सवाल नंबर तीन देखिए, दिए गए सवालात के जवाबात एक जुमले में लिखिए, कोई चार। लेकिन सभी देखेंगे इंशाल्लाह। पहला देखिए, ब्राज़ील के साया बारह के इलाके को क्या कहा जाता है? जवाब देखिए, इस तरह से लिखेंगे, ब्राज़ील के साया बारह के इलाके को खुश्क चौगोशा कहते हैं। दूसरा सवाल है, ब्राज़ील ब्राज़ील का सबसे मकबूल खेल कौन सा है? तो सबसे मकबूल खेल है फुटबॉल। तीसरा, रकबे के लिहाज से भारत की सबसे बड़ी रियासत राजस्थान है। भारतीय मयारी वक्त का तुलुल बलद अस्सी अस्सी मीटर तीस सेकंड है। और पांचवा है, भारत में बुनियादी तौर पर किस तरह की ज़राअत होती है? गुजरानी तरह किस्म की ज़राअत होती है। सवाल नंबर चार का ए देखिए, दिए गए भारत के नक्शे या खाके में मंदरजा ज़ैल की निशानदेही कीजिए और नाम लिखिए और इशारिया भी बनाइए। यानी आपको फहरिस्त भी बनाना है, इशारिया भी बनाना है। और जो आपको नक्शा दिया जाता है उसमें आपको सिक्किम, लक्षद्वीप, जज़ायर, चेन्नई बंदरगाह, आसाम में मादनी तेल के साफ़ करने का मरकज़, दिगबोई, जनूबी भारत की सबसे ज़्यादा गुंजान आबादी वाली रियासत और खत सरतान, इसमें से आपको कोई चार निशान बताना है। आपको इशारिया भी बताना है, इशारिया बनाना है इस तरह से, जैसे कि आप देख सकते हैं इस यहाँ पर रेड कलर में दिखाया गया है सिक्किम, ग्रीन कलर में लक्षद्वीप जज़ायर, चेन्नई बंदरगाह और दिगबोई जो मादनियात मादनी तेल साफ़ करने का मरकज़ है। और यहाँ आर के निशान से दिखाया गया है कि जो सबसे ज़्यादा गुंजान आबादी वाली रियासतें हैं जनूबी भारत की और ख़त सरतान। तो इस तरह से इसका आपको इशारिया बनाना है और फिर से नक्शे में निशानदेही करनी है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर दिगबोई, सिक्किम और ख़त सरतान जो भारत के बिल्कुल बीच से गुजरता है। उसी तरह चेन्नई बंदरगाह जिसे पिंक कलर में दिखाया गया है, यहाँ पे ग्रीन कलर होना चाहिए था, लक्ष्य लक्षद्वीप जज़ायर और केरला और तमिलनाडु जो गुंजान आबादी वाली रियासत है हमारे भारत की। इस तरह से आपको निशानदेही करनी है कोई चार, यहाँ से भी आप देख सकते हैं और इस तरह से इशारिया बनाना है। सवाल नंबर चार का बी देखिए, दर्ज ज़ैल नक्शे का बगौर मुशाहिदा कीजिए और पूछे गए सवालात के जवाब लिखिए कोई चार। बहुत ही आसान है, आपको नक्शा भी दिया गया है, नक्शे के आपको मुताला करना है। यहाँ ये हमें जंगलात का और जंगलाती इलाके और जंगली जानवरों का हमें नक्शा दिया गया है और साथ में यहाँ इशारिया भी देख सकते हैं आप, इस्तवानी जंगलात, गर्म घास के इलाके वगैरह ये सब बताया गया है। इसको देखकर आपको सवाल के जवाब देने हैं, बहुत ही आसान है। पहला क्वेश्चन देखिए, ब्राज़ील के कोई दो किस्म के जंगलात के नाम लिखिए। तो देखिए यहाँ पर ही हमें इशारिया में इसका जवाब मिल जाएगा। एक इस्तवा इस्तवाई जंगलात लिख सकते हैं आप, गर्म घास का इलाका या गर्म पतझड़ के जंगलात या कांटेदार जंगलात, इसमें से कोई दो नाम लिख दीजिए। नक्शे में दिखाए गए जजीरे का नाम बताइए।
महाराजा जजीरा। तीसरा, नक्शे में मगरमच्छ कौन से इलाके में दिखाया गया है? तो देखिए नक्शे की तरफ जाएंगे हम। नक्शे में जो मगरमच्छ है वो पांटाला के इलाके में दिखाया गया है। उसी तरह से तामरान ये जानवर किस इलाके में दिखाई देता है? तो देखिए इसका जवाब आएगा दरियाए अमेज़न की वादियों में दिखाया गया है। नक्शे में जुनूबी सिमत के घास वाला इलाका कौन सा है? जुनूबी सिमत में आप बिल्कुल नीचे आ जाना है आपको, और इसका जो जवाब देखिए आप यहाँ पे दिखता है पंपास इसका आंसर होगा। आपको जवाबी पर्चे में इसके पूरे जवाबात मिल जाएंगे। जैसा ये जवाबी पर्चे में देख सकते हैं आप, इस्तिवाई जंगलात और कांटेदार जंगलात। पहले सवाल का जवाब महाराजा जजीरा नक्शे में देखा जा सकता है। पांटानाल के इलाके में मगरमच्छ दिखाई दे रहा है। तामरान ये जानवर दरियाए अमेज़न की वादी में दिखा देखे जा सकते हैं। और नक्शे में जुनूबी घास का इलाका कौन सा है? पंपास है। सवाल नंबर पाँच देखिए, जुग्राफियाई वजूहात लिखिए, कोई दो सभी देखेंगे। पहला देखिए, भारत में पतझड़ के जंगलात पाए जाते हैं, वजूहात बताइए। ब्राज़ील में माहौल दोस्त सयाहत यानी इको फ्रेंडली को ज़्यादा तरक्की दी जा रही है। और भारत की मईशत में माहीगिरी पेशे का अहम किरदार है, वजह बताना है। और ब्राज़ील में कानकनी के पेशे को कम फ़रोग़ हासिल हुआ है। सवाल नंबर पाँच का पहला देखिए, पॉइंट वाइज लिख सकते हैं। पहला पॉइंट लिखेंगे कि हज़ार से दो हज़ार मिलीमीटर बारिश वाले इलाके में पतझड़ के जंगलात पाए जाते हैं। भारत का ज़्यादातर इलाकों में बारिश हज़ार से दो हज़ार मिलीमीटर होती है। मौसम गर्मा में तबखीरी अमल की वजह से पानी कम ना हो, इसलिए दरख्तों के पत्ते झड़ जाते हैं, इसलिए भारत में पतझड़ के जंगलात पाए जाते हैं। नेक्स्ट जो दूसरा क्वेश्चन था हमारा कि ब्राज़ील में इको फ्रेंडली सयाहत को क्यों बढ़ावा दिया जा रहा है, तो उसका जवाब देखिए। सफ़ेद रेत के साहिल, साफ़ सुथरे समंदरी साहिल, कुदरती मनाजिर से भरपूर जजीरे, दरियाए अमेज़न के सदाबहार जंगलात, जानवर और परिंदों के अनवा व अक़साम, मुख्तलिफ़ किस्म के खूबसूरत पार्क वगैरह की बुनियाद पर ब्राज़ील में सयाहत के पेशे में तेज़ी से तरक्की हुई है। दूसरा पॉइंट लिखेंगे, सयाहत के पेशे में तरक्की की वजह से पैदा होने वाली आलूदगी, माहौलियाती नुकसान वगैरह के असरात को रोकना भी ज़रूरी है। तीसरा पॉइंट लिखेंगे, सयाहत के पेशे को तरक्की देने के साथ साथ माहौल का तवाज़ुन कायम रखना भी ज़रूरी है, इसलिए ब्राज़ील में दो सयाहत को तरक्की दी जा रही है।
माहौल दोस्त सयाहत को। तीसरा देखिए, खार माहीगिरी का पेशा क्यों अहम है हमारे मुल्क में? तो पहले जवाब पहला पॉइंट लिखेंगे। खारे और मीठे पानी में माहीगिरी में भारत सर फहरिस्त है। मछली ग़िज़ा मछली ग़िज़ा का एक अहम जुज़ है जो तज्ज़िए के मेयार को बुलंद करता है। भारत के मुख्तलिफ़ रियासतों के बाशिंदों की ग़िज़ा का अहम जुज़ मछली है। भारत में माहीगिरी के कुल सालाना पैदावार का चालीस फ़ीसद हिस्सा खारे पानी का से हासिल होता है, जबकि साठ फ़ीसद हिस्सा मीठे पानी से हासिल होता है। भारत के मुख्तलिफ़ इलाकों में माहीगिरी से रोज़गार के मौक़े फ़राहम होते हैं। माहीगिरी से भारत को गैर मुल्की करेंसी हासिल होती है। इस तरह माहीगिरी भारत की मईशत में अहम रोल अदा करती है। चौथा देखिए, भारत में ब्राज़ील में मादनियात के पेशे में क्यों नहीं इतना कम फ़रोग़ मिला है कानकनी के पेशे में? तो उसका जवाब देखेंगे। ब्राज़ील के मगरबी हिस्से में मादनियात के ज़ख़ीरे निस्बतन कम है। ब्राज़ील के बेशतर मगरबी हिस्से में दरियाए अमेज़न की वादी है। यहाँ सदाबहार जंगलात और दुश्वार इलाके हैं, इसलिए वहाँ मादनियात की दरियाफ़्त पर गौर व फ़िक्र नहीं किया गया। इस इलाके में आबादी भी कम है और मादनियात की तलब भी बहुत कम है। इस हिस्से में आमद रफ्त की सहूलतें भी काफ़ी नहीं हैं, इसलिए ब्राज़ील के मगरबी हिस्से में कान कनी के पेशे को कम फ़रोग़ हासिल है। सवाल नंबर छः का ए देखिए, मंदरजा ज़ैल आदाद व शुमार की बिना पर सादा सुतूनी तरसीम बनाइए और दर्ज ज़ैल सवालात के जवाब लिखिए। ब्राज़ील की शहरी आबादी फ़ीसद दो उन्नीस सौ साठ से दो हज़ार दस तक। यहाँ ब्राज़ील की शहरी आबादी किस साल कितनी थी, यहाँ इसका हमें ये दिया गया है कॉलम। इसे देखकर हमें सुतूनी तरसीम जो आपको दी जाती है बनाना है और उसी देखकर जवाब भी लिखने हैं। ये तरसीम किस चीज़ को ज़ाहिर करती है? तो ये तरसीम किस चीज़ को ज़ाहिर करती है? ब्राज़ील की शहरी आबादी के फ़ीसद को ज़ाहिर करती है। दूसरा देखिए, किस दहाई में शहरी आबादी की रफ्तार कम में कमी आई है? और तीसरा देखिए, 1980 से 1990 की दहाई में शहरी आबादी में कितना फ़ीसद इजाफा हुआ है? इस तरह से तरसीम बनाएंगे एक्स महवर और वाई महवर। वाई महवर पर हमने क्या बताया? फ़ीसद, शहरी आबादी का फ़ीसद है, जबकि एक्स महवर पर साल के नाम दिए गए हैं। तो किस साल कितना था, तो हमने कॉलम को देखकर ही इस तरसीम को बनाया। इसी तरह से आपको बनाना है और इसे देखकर सवालात के जवाबात देंगे। पहला सवाल है, ये तरसीम किस चीज़ को ज़ाहिर करती है? तो ये तरसीम 2010 से 1960 तक ब्राज़ील की शहरी आबादी को ज़ाहिर करती है। इस तरह से जवाब लिखेंगे। 2000 और 2010 की दहाई में शहरी आबादी की रफ्तार में कमी हुई है, कम कमी हुई है। दूसरे का जवाब। तीसरा है, साल 1980 से 1990 की दहाई में शहरी आबादी में 8.6 फ़ीसद का इजाफा हुआ है। इस तरह से इसका जवाब लिखेंगे और इस तरह से आप तरसीम बनाएंगे। बहुत ही आसान है, इसमें आपको आसानी से चार मार्क्स मिल जाएंगे।
इसका बी है, या तो आप ये भी कर सकते हैं, दर्ज ज़ैल तरसीम का मुताला करके सवालात के जवाब लिखिए छः मार्क्स के लिए। बहुत ही आसान है, यहाँ पे आपको तरसीम दी गई है औसत अरसे हयात की, दोनों भी मुल्कों की, ब्राज़ील और भारत दोनों भी मुल्क की। तो देखिए इसके सवाल है पहला, 2016 में भारत का औसत अरसे हयात कितना है? तो पहले देखिए 2016 में भारत का औसत अरसा हयात कितना है? अड़सठ। तो जवाब लिखेंगे अड़सठ है, अड़सठ साल। दूसरा देखिए उन्नीस सौ नब्बे में भारत के मुकाबले में ब्राज़ील का औसत औसत अरसा हयात कितना ज़्यादा है? उन्नीस सौ नब्बे में, उन्नीस सौ नब्बे में। तो देखिए उन्नीस सौ नब्बे में भारत का होगा फिफ्टी, फिफ्टी फोर या फिफ्टी फाइव तक हो सकता है, और जो ब्राज़ील का है वो सिक्सटी फाइव है, तो सात साल का, सात साल ज़्यादा लिख सकते हैं आप। तो तीसरा देखिए 1980 में भारत का जो औसत अरसा हयात है वो ब्राज़ील का किस साल में था? तो देखिए 1980 में हमारा चौपन, जबकि ब्राज़ील में 1960 में था, तो 1960 उसका आंसर होगा। 2010 से 2016 के दरमियान किस मुल्क के औसत अरसे हयात में इजाफ़ा हुआ है? तो देखिए ब्राज़ील के अरसे हयात में इजाफ़ा हुआ है दो साल का, आप तरसीम में देख सकते हैं। किस मुल्क का औसत अरसा हयात ज़्यादा है? तो यकीनन ब्राज़ील का ही है। और 1960 में ब्राज़ील के मुकाबले में भारत का औसत अरसा हयात की कितनी, कितना कम है 1960 में? तो देखिए 1960 में भारत का है इकतालीस, जबकि ब्राज़ील में है चौपन, तो तेरह साल का फ़र्क है, तो तेरह साल लिख सकते हैं इसका जवाब। लास्ट क्वेश्चन देखिए, मुफस्सल जवाब लिखिए, कोई दो तीनों देखेंगे। पहला देखिए, भारत आप इलाकाई सैर में शामिल हो रहे हैं तो इसके लिए आप कौन सी तैयारी करेंगे? जंगलाती इलाके की सैर के लिए सवालनामा तैयार कीजिए। तो फ़र्ज़ कीजिए कि आप जंगलाती इलाके की सैर के लिए जा रहे हैं तो आप कौन कौन सी तैयारियां करेंगे और सवालनामा भी आपको तैयार करना है। साइड हेडिंग डालेंगे पहले इलाकाई सैर की तैयारी। इलाकाई सैर में शरीक होने के लिए दर्ज ज़ैल तैयारी करेंगे। पहला है मकसद का तयन, यानी किस मकसद के लिए जा रहे हैं, इलाकाई सैर का मखसूस मकसद और आम आमोज़िशी महासिल तय किया जाता है। दूसरा मकाम का तयन, यानी किस जगह जा रहे हैं, इस मकाम का तयन, फासला यानी कितने दूर है, आमद रफ्त यानी बस से जा रहे हैं या ट्रेन से या जो भी आप आमद रफ्त के ज़राए से जा रहे हैं, वक्त कितना दरकार होगा, इन सब की मनसूबाबंदी की जाएंगी।
तीसरा देखिए, ज़रूरी कागजात या उसूल, इस इलाके के नक्शे, ज़रूरी इजाज़त नामे हासिल करना, यानी जिस जगह आप जा रहे हैं आपको नक्शा भी हासिल करना होगा और हर चीज़ किसी भी जगह जाने के लिए परमिशन की ज़रूरत होती है तो वो भी हासिल करना होगा। चौथा पॉइंट लिखेंगे सवालनामा, इलाकाई सैर का मकसद के लिहाज से सवालनामा तैयार किया जाता है। तो सवाल इस तरह से तैयार करेंगे। पहला सवाल, जंगल का नाम क्या है, क्योंकि आप जंगलाती इलाके में जा रहे हैं ना, जंगल कितने इलाके में फैला हुआ है रकबे के लिहाज से, जंगल में पाए जाने वाले दरख्तों के नाम, किस किस्म के जानवर पाए जाते हैं, या जंगलात का इस्तेमाल क्या क्या है, यानी इसमें जो दरख्त है वो किस तरह से इंसान के काम आते हैं। इस तरह से आप सवालात तैयार करेंगे। दूसरा क्वेश्चन देखिए, भारत और ब्राज़ील की आबो हवा का मुवाज़ना कीजिए, फ़र्क वाज़ेह करना है भारत और ब्राज़ील की आबो हवा में। दो कॉलम बनाएंगे, पहले भारत की आबो हवा, ब्राज़ील की आबो हवा, इस तरह से दो कॉलम बनाएंगे और पॉइंट वाइज लिखेंगे। पहला पॉइंट भारत में, भारत की आबो हवा मानसूनी है, जबकि ब्राज़ील की आबो हवा में मुंतक़ हरारत किस्म की है। उमूमी तौर पर भारत के शुमाली हिस्से में निस्बतन कम दर्जा हरारत और जनूबी हिस्से में निस्बतन ज़्यादा दर्जा हरारत होता है, जबकि ब्राज़ील के शुमाली हिस्से में निस्बतन ज़्यादा दर्जा हरारत होता है और जनूबी हिस्से में कम दर्जा हरारत पाया जाता है। तीसरा पॉइंट लिखेंगे, भारत के जनूबी हिस्से में बारिश ज़्यादा और शुमाली हिस्से में बारिश कम होती है, जबकि ब्राज़ील के शुमाली हिस्से में बारिश ज़्यादा होती है, जनूबी हिस्से में बारिश कम होती है। चौथा पॉइंट लिखेंगे, भारत के साहिली इलाकों में आबो हवा गर्म और मरतूब होती है, जबकि ब्राज़ील के साहिली इलाकों में हवा आबो हवा मोतदिल और सर्द होती है। इस तरह से मुवाज़ना करेंगे। लास्ट क्वेश्चन है, भारत के मैदानी इलाके की खुसूसियात बताइए। अजीज़ तलबा, इसके पहले हमने 2022 का उर्दू, हिस्ट्री और साइंस फर्स्ट का क्वेश्चन पेपर सॉल्व किया है, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी जाएंगी और साथ ही साथ telegram channel को भी ज्वाइन कीजिए, जहां आपको क्वेश्चन पेपर के पीडीएफ मिलेंगे और आंसर शीट के भी मिल जाएंगे, तो जिसकी लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। तो देखिए लास्ट क्वेश्चन का जवाब है, अपनी खसूसियात बतानी है। मैदानी इलाके की खसूसियात दर्ज ज़ैल है। पहला है, भारत के शुमाली हिस्से में वसी मैदानी इलाके पाए जाते हैं। ये इलाका शुमाली भारत का मैदानी इलाका कहलाता है। शुमाली भारत का ये मैदानी मैदान हिमालय के जुनूबी दामन से जजीरा नुमा की शुमाली सरहद और मगरिब में राजस्थान, पंजाब, आसाम तक फैला हुआ है। शुमाली भारत के मैदानी इलाकों को ख़ास तौर पर तीन हिस्सों में तकसीम किया गया है।
अरावली पहाड़ के मशरिक में दरियाए गंगा की वादी का इलाका गंगा का मैदान कहलाता है। मगरिबी बंगाल के बेशतर हिस्से में और बांग्लादेश में गंगा और ब्रह्मपुत्र के दहाने पर डेल्टा इलाका पाया जाता है। इस इलाके का नाम सुंदरबन है। ये दुनिया का सबसे बड़ा डेल्टा इलाका है। शुमाली भारत के मैदानी हिस्से में रेगिस्तान है। ये इलाका थार रेगिस्तान या थार रेगिस्तान कहलाता है। रियासत राजस्थान का बेशतर हिस्सा रेगिस्तान पर मुश्तमिल है। पंजाब का मैदानी इलाका थार रेगिस्तान के शुमाल में वाक़ है। यह ये अरावली पहाड़ और दिल्ली के पहाड़ी सिलसिले के मगरिबी इलाके में फैला हुआ है। और लास्ट पॉइंट लिखेंगे, पंजाब के मैदानी इलाके में उमूमी ढलान मगरिबी सिमत में है। ये मैदानी इलाके मिट्टी, ये मैदानी इलाके की मिट्टी ज़रख़ेज़ होती है, इस वजह से वहाँ पर बड़े पैमाने पर ज़राअत की जाती है। अज़ीज़ तलबा, यहाँ आपका क्वेश्चन पेपर पूरी तरह से मुकम्मल होता है। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।